नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर Ajai Bhambi और हम बताने जा रहे हैं आपकी कुंभ राशि और शनि कुंभ में अगले 2.5 वर्ष। शनि कुंभ में 17 जनवरी 2023 को प्रवेश कर रहा है। यहाँ पर वो रहेगा 29 मार्च 2025 तक। आपको ऐसा लगता होगा कि आपके ऊपर साढ़े सात चल रही है और ये शनि की दूसरी ढैया है तो शनि बहुत ख़राब करेगा, ऐसा लिखा हुआ है कि पहला शनि साढ़े साती में सर पे होता है, दूसरा सीने पे होता है, तो सीने पे होगा। ऐसा कुछ नहीं होगा आपके साथ। ये शनि की साढ़े साती आपके जीवन में आमूलचूल परिवर्तन करने आई है, ना कि ख़राब करने। उसके कई सारे कारण हैं। पहला कारण यह है कि आपका जो चंद्रमा है कुंभ में है। कुंभ में जब चंद्रमा होता है तो शनि के घर में होता है। तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में अगर भटक भी जाए तो समय के साथ रास्ते पे आ जाता है और करेक्टिव मेजर्स में जो हैं वो कर लेता है। तो यहाँ पर शनि इतना घातक नहीं होता कि शनि का अपना घर है, अपनी राशि है और बल्कि मूल त्रिकोण राशि। तो यहाँ शनि, मैं ऐसा नहीं बोलता हूँ साढ़े सात ही एकदम अच्छी रहेगी, लेकिन उसका असर कितना सा होगा। बुद्ध बोला करते थे कि चार प्रकार के घोड़े होते हैं। एक घोड़ा वो होता है जिसको एड़ी मारो तब चलता है, दूसरा वो होता है उसको हंटर मारो तो चलता है, तीसरा वो होता है जरा छूने से चलता है, और चौथा वो होता है कि जब घुड़सवार दूर से हंटर दिखाता है तो घोड़ा अपनी आंख से उसकी परछाई दिखता है, उससे अपनी चाल में ठीक करता है। तो यहाँ पर शनि चौथा वाला घोड़े का रिजल्ट देगा। ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं, तो इशारे से आप समझ जाएंगे तो फिर आपको दिक्कत नहीं होगी। लेकिन इशारा पकड़ना पड़ेगा, घोड़ा ट्रेंड होता है, आपको ट्रेंड करना पड़ेगा। जनवरी 2023 से लेकर जून 2023 तक शनि आपकी राशि में डायरेक्ट हो जाएगा। तो जो बारहवें शनि का प्रभाव था, साढ़े साती का कहें, वो सडनली ऐसा मालूम पड़े ख़त्म हो गया है नहीं, तो बड़ा रिलैक्सेशन होगा दिमाग में, हालात में, स्थितियों में काम बनना शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ से जीवन में गतिशीलता आएगी। जो ठहराव हो रखे थे, जो रुका रुका हुआ था, वो आगे बढ़ेगा। लेकिन फरवरी मध्य से लेकर और मार्च मध्य के दौरान जब सूर्य शनि को ज्वाइन करेगा कुंभ राशि में, तो वो, वो पीरियड ध्यान रखिएगा। उसमें बड़ों से, गुरुजनों से, घर वालों से, अथॉरिटी से झंझट मोल ना लें, वरना इसी को सॉल्व करते रह जाएंगे। इसके अलावा ये पूरे महीने जून 2023 तक बेहतरीन है, इनका इस्तेमाल करें, आपके सारे कार्य बनेंगे और आगे बढ़ने के मौके बनेंगे। अगर नौकरी में कहीं फंसे हुए हैं तो वहाँ से ट्रांसफ़र हो जाएगा, नौकरी चाह रहे हैं तो उसकी बात बन जाएगी और घर में भी काफ़ी शांति का माहौल दिखेगा। अगर बीच में कोई घर में बीमार था या दिक्कत थी उसमें भी राहत होगी। काफ़ी सुकून भरा पीरियड है। उसके बाद में जून 2023 से लेकर और नवंबर 2023 तक वहाँ पर शनि वक्री होगा और शनि वैसे भी अपनी एक स्टे के दौरान एक राशि में दो बार वक्री होता है और लगभग 140 डेज तक इसका वक्रत्व लंबा होता है बाकी सब ग्रहों से। तो यह जो पीरियड है ख़ासतौर से अगस्त मध्य से लेकर और मध्य सितंबर तक का पीरियड है, उसमें ध्यान रखना चाहिए। उसमें रिस्क नहीं लेना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं लेना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए, झगड़ा फसाद मोल नहीं लेना चाहिए, वरना वो आपको महंगा पड़ सकता है। अदरवाइज़ ये पीरियड ठीक है, इसमें थोड़ा स्लो डाउन होना चाहिए, अपनी योजनाओं पर ध्यान देना चाहिए, उसमें जो भी काट छांट करना है उसको करना चाहिए। एक माली की तरह माली करता रहता है समय समय पर, तो फिर उसके, उसके जो बगिया है वो पूरी तरह से खिल जाती है, सुगंधित हो जाती है। इस तरह से पीरियड का लाभ उठाएं तो दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद नवंबर 2023 से लेकर और जून 2024 तक शनि डायरेक्ट होगा और इस समय शनि बड़ी मस्ती में होगा, काम करने के मूड में होगा, हेल्प करने के मूड में होगा, रुके कामों को बनाने के मूड में होगा, समस्याओं के हल देने के मूड में होगा। जो बच्चे पढ़ रहे हैं या जो अपने कैरियर को बनाना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। जो लोग क्रिएटिव हैं उनके लिए विशेष रूप से पीरियड अच्छा है। तो व्यवसाय बढ़ा सकते हैं, नौकरी नहीं प्राप्त कर सकते हैं, अगर कॉम्पीट करके कुछ विदेश जाना चाहते हैं या हायर नौकरी की तलाश में हैं, ये सारे काम आसानी से बनेंगे। धन का फ्लो पहले से बहुत बेहतर हो जाएगा, मन भी आपका बहुत रमेगा। उसके बाद नवंबर 2024 से लेकर मार्च 2025 तक शनि इस बार डायरेक्ट रहेगा और अगली राशि में प्रवेश करने के मूड में होगा। जब भी शनि जैसा ग्रह अगली राशि में प्रवेश करने के मूड में होता है तो वो अगली राशि के रिजल्ट भी देना शुरू करता है। तो वहाँ आपकी साढ़े सात उतर ही जाएगी। साढ़े सात की बात की जाए तो, वरना यह पीरियड अच्छा है, इसमें नए प्रोजेक्ट हाथ में लिए जा सकते हैं। जो भी समस्याएं थी, लोन की समस्या थी या ईएमआई की समस्या थी या और भी धन को लेकर कोई समस्या थी, किसी बैंक या किसी वित्त संस्थान से ऋण प्राप्त करना चाहते हैं तो सब प्राप्त होगा आपको। और एक सुकून वाला पीरियड है, आगे बढ़ने का पीरियड है। आपको लगेगा यहाँ आते आते कि आपने जो भी आपकी मेन इश्यूज थी उनको आपने रिजॉल्व कर लिया है और अब आप एक अच्छी पोजीशन पर हैं। यहाँ से आप जंप मार सकते हैं आगे बढ़ने के लिए। तो जंप मारने के लिए अच्छा पीरियड है और अपने को आगे बढ़ाने के लिए अच्छा है और नए जो आपके एम्बिशंस हों उन्हें पूरा करने के लिए ये अच्छा पीरियड है। यात्राएं होंगी, नए लोगों से भेंट होगी। अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह भी होगा। मध्य फरवरी से लेके और मध्य मार्च तक का पीरियड है। यहाँ पर जब शनि सूर्य के साथ होगा तो इस बार पीड़ित हो जाएगा, पीड़ित होगा, ध्यान रखना चाहिए। तो जब शनि आपकी राशि का स्वामी है, पीड़ित होगा, तब थोड़ा अचानक बिना कुछ किए मुश्किलें आती और उन मुश्किलों को जो रिस्पॉन्ड है वो थोड़ा सिस्टमेटिक होना चाहिए, सडन नहीं होना चाहिए। रिएक्शन ना करके रिस्पॉन्ड कीजिएगा। जब हम रिएक्शन करते हैं तो हम गाली का जवाब गाली से देते हैं और कभी गाली का जवाब सामने वाले को फूल की माला पहना कर भी किया जा सकता है। तो ऐसी कोई नीति हो, आप खुद समझदार हैं, ऐसी कोई नीति जिसमें कि रिएक्शन ना करके थोड़ा गैप देके खुद को, खुद को समय देके, पेशेंस रख के, क्योंकि जैसे बोलते हैं कि गर्म खिचड़ी नहीं खाना चाहिए। ये चाणक्य को भी किसी बुढ़िया माँ ने राय दी थी कि मूर्ख खिचड़ी खाते हैं, गर्म खिचड़ी हो तो बीच में हाथ नहीं डालते। तो उसके बाद चाणक्य की नीति बदल गई थी। तो आप भी नीति बदलिएगा और लाभ उठाइएगा।
एस्ट्रोलॉजी की सटीक जानकारी के लिए विश्वविख्यात एस्ट्रोलॉजर Ajai Bhambi के यूट्यूब चैनल एबीसी चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल के बटन पर जरूर क्लिक करें।